नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवराज सिंह। कांग्रेस को एक और बड़ा झटका लगा है। ऑल इंडिया महिला कांग्रेस के अध्यक्ष और पूर्व सांसद सुष्मिता देव ने कांग्रेस से नाता तोड़ लिया है। सुष्मिता देव ने Sonia Gandhi को अपना इस्तीफा सौंपा है। इसके साथ ही उन्होंने अपना ट्विटर बायो भी बदलकर कांग्रेस की पूर्व सदस्य कर दिया है। बताया जा रहा है कि सुष्मिता देव टीएमसी में शामिल हो सकती हैं। वो टीएमसी नेतृत्व के संपर्क में है और जल्द ही कोलकाता पहुंचकर ममता बनर्जी या अभिषेक बनर्जी से मिल सकती हैं। बता दें कि सोलह अगस्त को सुष्मिता देव ने ट्विटर पर अपने पद के आगे पूर्व जोड़ा था, जिसके बाद कयास लगाए जा रहे थे कि सुष्मिता कांग्रेस छोड़ सकती हैं, जो सुष्मिता देव का इस्तीफा सामने आने के बाद सच साबित हुआ। सुष्मिता देव ने पंद्रह अगस्त को Sonia Gandhi को अपना इस्तीफा सौंपा है। सुष्मिता देव ने अपने इस्तीफे में लिखा है कि वो कांग्रेस की सदस्यता छोड़ रही हैं। उन्होंने आगे लिखा कि करीब तीस साल कांग्रेस पार्टी के साथ काम करना उनके लिए यादगार रहा। अब वो आगे जनकल्याण में अपना समय लगाना चाहती हैं। सुष्मिता देव के पार्टी छोड़ने पर कांग्रेस नेताओं की प्रतिक्रियाएं भी सामने आने लगी है। कार्ति चिदम्बरम ने कहा है कि पार्टी को इस पर मंथन करना होगा कि क्यों सुष्मिता देव जैसे लोग उनको छोड़कर जा रहे हैं। वहीं कपिल सिब्बल ने कहा कि युवा नेता कांग्रेस छोड़ते जा रहे हैं और हम बूढ़े नेताओं को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया जाता है। कांग्रेस पार्टी आंखें बंद कर आगे बढ़ रही है। सुष्मिता ने कांग्रेस क्यों छोड़ी, इसके पीछे वजह स्पष्ट तो नहीं हो पाई है, लेकिन इतना कहा जा रहा है कि वो लंबे समय से पार्टी से नाराज चल रही थीं। असम विधानसभा चुनाव के दौरान भी उनकी नाराजगी की खबरें लगातार सामने आई थीं। सुष्मिता देव कांग्रेस के दिग्गज नेता और पूर्व में भारत सरकार में कैबिनेट मंत्री भी रह चुके संतोष मोहन देव की बेटी हैं। उनकी मां बिथिका देव भी विधायक रह चुकी हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।